हेलो गाइज आप समी को मेरा प्यार भारा नमस्कार ये देखिए मैं चिली का नास्ता तयार कर रही हूं ब्रेड और दूद और अभी तो चिली हमारा लेटा हुआ है उसको गहरी चोट लगी है इस वज़े से मैं इसको वहीं पे देने जा रही हूं जहां पर वो लेटा हूं और दो पैकेट दूद के और और ब्रेड ये इसको बहुत पसंद है ब्रेड और दूद इसलिए मैं देखो ये रेडी कर रही हूं अपना उसका नास्ता चिली का वो वो दो तीन दिन से ना निरास है कुछ वो उदास बहुत रह रहा है क्योंकि उसके चोट लगी है च थोड़ी देर में देखो ये चीली देखो विचार कितना सुस्त दिख रहा है इसके सीने पर चोट भी है ये पता नहीं कहां से चोट मार लाया इस वज़े से इसकी में सेवा पानी में लगी पड़ी हूं इसके इंजेक्शन भी लगे हैं दबाई भी इसको दे रखी है ये देखिए दूद देखो मैं इसमें डालूंगी और इसको फिर थोड़ी देर के लिए रख दूंगी एक साम के लिए रेडी हो रहा है इसका और एक अभी देऊ अभी इसको दूंगी मैं और ये चिली इतना तो आराम से खा लेगा इंप फिर आधा मैं इसको फ्रीज में दे तो यह रखती। वह षयां से नियुक्त एक आयां रही है यह यह देखिए मैं लेता चिली के पास जा रही हं देखिए अभी दब्ब्ब मैं फrito mhen लगा दूगी और ये एक डबा इसको मैं अभी किला रही हूं देखो ये देखिए वह देख रहा है मेरा नास्ता अगया है ये देखिए इस देखिए ये रेडि हो गया कहाने के लिए देखो चाटने लगाई ये अब यह अपना पूरा नास्ता तयार मैंने कर दिया ही खा लेगा सारा अपना जो भी है सब अपना यह दूद भी पी लेगा ब्रेड भी खा लेगा अच्छे से फिर उसके बाद यह आराम से सो जाएगा इसको दवाई खिला के मैं सुला दूँगी यह सो जाएगा फिर यह सो सोके उठेगा फिर मैं इसको कुछ ना कुछ खिलाओंगी जो घर में रखा होगा मैं कुछ ना कुछ इसको देती रहती हूं घर में कोई भी जानवर आए तो मैं किसी भी जानवर को खाली नहीं जाने देती हूं अपने दरवाजे से कोई भी आजाए मैं कुछ ना कुछ खिला के बेजती हूँ अपने जानवरों को हाई गाइस आप भी ऐसे ही कोई भी आए आपके दरवाजे पे जानवर तो आप भी ऐसे ही कुछ ना कुछ उनको खिला के बेजो यह देखे, यह गाइज देखे, यह थोड़ा बचा है, वो भी अपना खा लेगा चुली, और कुछ रखा हैं, वो मैं फ्रीज में लगा दूँगी, वो साम को इसको दे दूँगी, इसको दबाइ के साथ मैं इसको देती हूं, साम को भी दवाई खिलानी है भी भी खिलानी है तो आज के लिए इतना ही फिर बाद में मिलते हैं ओके बाए